हाँ। सो गाइस यार आज का दिन भी काफी ज्यादा सही है और यार अभी मैं सुबह उठकर यहाँ पर कुछ नहा लेता हूँ, लेकिन यार उससे पहले वो हमारा shinchan वहां पर क्या कर रहा है? ओए shinchan, तू अभी पागल हो चुका है क्या?
अरे फ्रैंकलिन भैया, क्या आपको पता नहीं है क्या हमारी सिटी में अभी जायंट red hulk आ चुका है?
अरे क्या बकवास कर रहा है यार, जायंट red hulk यार अभी हमारी सिटी में कैसे आ सकता है? ओए वैसे यार हमारा तो red hulk था, लेकिन अभी वो जायंट red hulk कैसे बन गया?
अरे फ्रैंकलिन भैया आप भी बिल्कुल पागल ही हो। अभी ना मुझे टोनी भैया का फोन आया था और वो मुझे बोल रहे थे कि अभी जो जायंट red hulk है ना उसने खुद को अपग्रेड करके खुद को 3 headed giant red hulk बना लिया है।
सो ऑसम गाइस यार, चलो यार आज ना हम एक काम करते हैं, हम जल्दी से यार red hulk के पास जाते हैं और यार हम ना उसकी पावर भी देखेंगे। तो चल shinchan यार, अगर तू जायंट red hulk को देखना चाहता है तो जल्दी जल्दी से आ जा।
अरे फ्रैंकलिन भैया मैं तो आपके साथ चलने को तैयार हूँ, तो चलो अभी हम चलते हैं।
ओके सो गाइस यार अभी हमारे पास यार यहाँ पर बहुत सारी बाइक है, तो यार मैं सोच रहा हूँ कि यार मैं किस पर जाऊं। तो चलो यार मैं ना अभी एक काम करता हूँ, मैं अपने इस ब्लू बाइक पर जाता हूँ। और गाइस यार आज ना हम अपने जायंट red hulk को देखना चाहते हैं, लेकिन यार अभी मुझे पता नहीं है कि यार वो जायंट red hulk ना कहाँ पर आएगा। इसीलिए गाइस यार अभी ना मुझे अपने किसी एक एवेंजर के पास जाना होगा, क्योंकि यार जो हमारे एवेंजर हैं वो शायद यार red hulk का पता जानते हो। तो चलो यार अभी हम वहां पर पहुंचते हैं। लेकिन shinchan यार तुझे पता है क्या red hulk कहाँ पर आने वाला है?
अरे नहीं फ्रैंकलिन भैया मुझे तो ये नहीं पता है, लेकिन मैं एक बात जानता हूँ कि मैं red hulk का ना बहुत ही बड़ा फैन हूँ।
सो भाई लोग यार हमारे shinchan की ये बक बक तो यहाँ पर चलती रहेगी, लेकिन यार अभी मैं यहाँ पर god hulk की लोकेशन पर आ चुका हूँ, क्योंकि यार जो हमारे god hulk है वो शायद यार red hulk का पता जानते हो, इसीलिए यार अभी मैं यहाँ पर god hulk के पास आया हूँ। बस यार ये हमारी हेल्प कर दे। Hello god Hulk.
Hello Franklin, लेकिन तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो?
अरे दरअसल god hulk यार अभी shinchan मुझे बता रहा था कि यार अभी हमारी सिटी में जायंट red hulk आने वाला है, इसीलिए यार मैं ना उसकी लोकेशन जाने के लिए तुम्हारे पास आया हूँ।
हाँ फ्रैंकलिन, अभी मुझे भी पता लगा है कि जायंट red hulk खुद को अपग्रेड करके हमारी सिटी में आ चुका है और मैं भी उसे देखना चाहता हूँ।
अरे हाँ god hulk भैया, इसीलिए ना आप जल्दी से अभी हमें जायंट red hulk की लोकेशन बता दो।
shinchan बच्चे, मैं जायंट red hulk की लोकेशन नहीं जानता हूँ, लेकिन अभी मैं तुम्हें अपना सुपर व्हीकल दे रहा हूँ जिसकी मदद से तुम जायंट red hulk के पास पहुंच जाओगे।
तो चलो गाइस यार अभी हमें अपने god hulk का यहाँ पर monster ट्रक मिल चुका है और यार ये monster ट्रक काफी मैजिकल है और यार शायद ये अभी हमारी हेल्प भी कर सकता है, इसीलिए चलो यार अभी हम जल्दी से यहाँ से निकलते हैं। एंड यार ये monster ट्रक बहुत ही ज्यादा मैजिकल और पावरफुल है, इसीलिए देखो यार जैसा कि हमारे god hulk है ना, वैसे यार अगर मैं यहाँ पर किसी भी कार को टक्कर मारता हूं तो वो देखो भाई किस तरीके से दूर जाकर फेंकती है।
और यार जहां तक मुझे लगता है इस हमारे monster ट्रक में ना बहुत सारी पावर होंगी। तो देखो यार ये monster ट्रक कितना जबरदस्त तरीके से बाउंस करता है और भाई यार इसे तो यहाँ पर कुछ होता भी नहीं है। तो चलो गाइस यार इससे पहले कि जायंट red hulk हमारी सिटी से चले जाए, हम जल्दी से पहुंच जाते हैं हमारे अगले एवेंजर की लोकेशन पर। सो गाइस अभी मैं और shinchan यहाँ पर स्पाइडरमैन के घर पर आ चुके हैं, क्योंकि यार शायद हो सकता है कि हमारा स्पाइडरमैन हमारे जायंट red hulk की लोकेशन जानता हो। तो चलो यार अभी हम देखते हैं। अरे गाइस देखो अभी मुझे यहाँ पर अपना स्पाइडरमैन मिल चुका है, लेकिन यार ये तो हमारा ultimate spiderman है।
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया, और मुझे पता है कि ultimate spiderman ना हमारी हेल्प नहीं करने वाला है। अरे फ्रैंकलिन भैया, जो ये ultimate spiderman है ना, ये काफी ज्यादा गुस्से वाला है।
ओके सो गाइस यार अभी हम एक काम करते हैं, हम यहाँ पर यार स्पाइडरमैन को बेहोश करके इसकी कार को लेकर यहाँ से भाग जाएंगे। तो चलो यार मैं एक बार यहाँ पर छुप जाता हूँ। अरे यार मैं तो पानी में गिर गया। तो चलो यार अभी मुझे इसे जल्दी से मारना होगा। सो गाइस थ्री टू वन फायर। ये ले स्पाइडरमैन, आज मैं तुझे बिल्कुल भी नहीं छोड़ूंगा। और यार इससे पहले के उठे, अरे भाई साहब यार ये तो उठ भी रहा है। गाइस मेरी गन ना बहुत ही ज्यादा पावरफुल है, बट यार हमारे ये ultimate spiderman का जो ये सूट है ये तो यार सच में काफी खतरनाक ही है।
अरे हाँ गाइस यार देखो जो हमारा ultimate spiderman है इसका सूट कितना ज्यादा अच्छा लग रहा है, और जो इसके ये स्पाइक्स लगे हुए हैं ना, ये मुझे सबसे ज्यादा पसंद आए हैं।
अरे shinchan यार अभी हमारे लिए इन बातों का टाइम नहीं है, तो चलो यार इससे पहले कि ultimate spiderman का सूट उठे, हम यार जल्दी से इसकी बाइक को लेकर यहाँ से निकल लेते हैं।
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया, लेकिन आप मेरे लिए तो रुको।
shinchan यार आज मुझे पता लग चुका है कि तू यार किसी दिन मुझे मरवाएगा ही, क्योंकि भाई यार ये इतना ज्यादा लेट है कि यार ये ना किसी दिन मुझे फंसवाएगा और यार सबको पता लग जाएगा कि यार shinchan के साथ फ्रैंकलिन ही रहता है, तो यार ये ना मुझे कभी ना कभी तो फंसवाएगा ही। लेकिन यार अभी हमारे पास हमारी ultimate spiderman की बाइक आ चुकी है। भाई यार जो ये इसकी ब्लू लाइट निकल रही है ना, ये मुझे सबसे ज्यादा पसंद आ रही है।
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया, ये बाइक तो सबसे ज्यादा अच्छी है। एंड गाइस यार अगर आपको भी ये बाइक अच्छी लगी हो ना तो जल्दी जल्दी से comment में स्पाइडरमैन लिख दो, फिर मुझे पता लग जाएगा कि आपको ये बाइक अच्छी लगी है।
अरे हाँ गाइस यार अगर आपको हमारी ये बाइक अच्छी लगी हो तो यार जल्दी जल्दी से comment में स्पाइडरमैन लिख दो। तो चलो यार अभी इस बाइक की मदद से मुझे अपने अगले एवेंजर की लोकेशन पर जाना होगा, क्योंकि यार शायद वो हमारे जायंट red hulk की लोकेशन जानता हो। तो चलो यार अभी मैं जल्दी से अपने दूसरे एवेंजर की लोकेशन पर पहुंच जाता हूँ। सो गाइस यार अभी मैं यहाँ पर अपने venom की ऑब्जर्वेटरी में आ चुका हूँ, लेकिन यार अभी यहाँ पर एक प्रॉब्लम हो चुकी है। दरअसल गाइस यार हमारे यहाँ पर दो दो अबोमिनेशन खड़े हैं जो कि यार हमारे hulk के टक्कर के हैं, इसीलिए यार इन दोनों को हराना हमारे लिए काफी ज्यादा मुश्किल होने वाला है। तो यार मैं अभी यहाँ पर क्या कर सकता हूँ गाइस यार मैं अभी एक काम करता हूँ, मैं अपनी रेल गन का यार इन पर इस्तेमाल करता हूँ। तो देखते कि अभी यहाँ पर क्या होता है। ये ले अबोमिनेशन, और भाई यार वो अभी डर चुका है तो मैं यार उसे भी मार देता हूँ। ये लो गाइस यार हमने इन दोनों अबोमिनेशन का देखो यहाँ पर क्या हाल कर दिया है। अरे यार ये उठने की ट्राई कर रहा है क्या? तो चलो यार मैं इन पर ज्यादा से ज्यादा अपनी रेल गन का इस्तेमाल करता हूँ ताकि ये उठ ना पाए।
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया, लेकिन मुझे यहाँ पर डर लग रहा है।
अरे shinchan यार अभी यहाँ पर डरने की जरूरत नहीं है। तो चलो यार अभी मैं यहाँ पर अपने venom की ऑब्जर्वेटरी में आ चुका हूँ और यार हमारा venom ना यहीं कहीं पर होना चाहिए। तो देखो यार मैं आपको बोल रहा था ना हमारा venom यहाँ पर ही होगा और ये देखो हमारा venom यहाँ पर ही है। तो चलो अभी हम अपने venom से बात करते हैं। हेलो venom.
हेलो फ्रैंकलिन, लेकिन तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो?
अरे दरअसल venom यार अभी हमारी सिटी में जायंट red hulk आने वाला है और यार मैं और shinchan ना उसे ही देखने के लिए जा रहे हैं।
फ्रैंकलिन, जायंट red hulk अभी काफी ज्यादा खतरनाक हो सकता है, तो तुम्हें उसे देखने के लिए नहीं जाना चाहिए।
अरे नहीं venom यार, अगर वो खतरनाक होगा ना तो यार हम उससे टक्कर लेंगे और शायद यार हम उसे फाइट में हरा भी सकते हैं।
लेकिन फ्रैंकलिन, जायंट red hulk अभी पहले से काफी ज्यादा ताकतवर हो चुका है। और गाइज अगर आप जायंट red hulk को देखना चाहते हो तो जल्दी जल्दी से हमारी वीडियो को लाइक कर दो और फिर मैं फ्रैंकलिन को अपनी स्पेशल कार दूंगा जिसकी मदद से वो जायंट red hulk की लोकेशन पर जा सकते हैं।
अरे हाँ गाइज यार अगर आपने अभी तक हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो प्लीज यार एक बार जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो। और यार जैसे ही आप हमारी वीडियो को लाइक करोगे हमारे सामने यहाँ पर हमारी venom की कार आ जाएगी। तो चलो यार अभी हम अपने काउंटडाउन को स्टार्ट करते हैं और आपको वन पर हमारी वीडियो को लाइक करना है। So guys three two one. So awesome guys यार देखो आपने जैसे ही हमारी वीडियो को लाइक किया हमारे सामने ये venom की कार आ चुकी है। और भाई यार ये कितनी बड़ी कार है। और यार जहां तक मुझे लगता है ना इसके पीछे ये टर्बो बूस्ट लगा हुआ है और यार इसके पीछे तो भाई चार चार टायर है। तो चल shinchan यार अभी हम जल्दी से जायंट red hulk की लोकेशन पर चलते हैं।
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया, और देखो मैं बैठ भी चुका हूँ।
तो चलो गाइस यार अभी हमारे पास हमारे venom की कार भी हो चुकी है। और यार सच में जो ये कार है ना ये काफी ज्यादा बड़ी है। और देखो मैं आपको बोल रहा था ना कि इस कार के पीछे ये टर्बो बूस्ट भी लगा हुआ है। तो चलो यार अभी मैं आपको इस टर्बो बूस्ट की पावर दिखाने वाला हूं। तो ये देखो सच में यार ये टर्बो बूस्ट तो काफी ज्यादा खतरनाक था और इससे यार हमारा एक्सीडेंट भी हो सकता है।
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया, और अभी मुझे आपके साथ इस कार में डर लग रहा है, इसीलिए प्लीज आप इस कार को आराम से चलाओ।
ओके shinchan यार मैं इस कार को यार आराम से चलाता हूँ। और यार अभी जो हमारा जायंट red hulk है वो यार हमारी सिटी में आ चुका है और यार हमारी सिटी में ना कोई अलग सी एनर्जी निकल रही है। तो चलो यार अभी मैं जल्दी से अपने जायंट red hulk की लोकेशन पर चला जाता हूँ। सो गाइस यार दरअसल अभी मैं यहाँ पर अपने tony stark के मेंशन पर आ चुका हूँ क्योंकि यार जो हमारा tony stark है वो हमारे सभी avengers का हेड है और यार ये हमारे जायंट red hulk की लोकेशन पक्का से भी पक्का जानता होगा। तो चलो यार अभी हम अपने tony stark से बात करते हैं। Hello Tony Stark. Hello Franklin, लेकिन तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? अरे दरअसल tony stark यार अभी मुझे पता लगा है कि जायंट red hulk हमारी सिटी में आ रहा है, इसीलिए यार मैं उससे मिलने जा रहा हूँ। फ्रैंकलिन क्या तुम पागल हो?
जायंट red hulk अभी काफी ज्यादा खतरनाक भी हो सकता है। और गाइस जो हमारा जायंट hulk है वो एक एविल hulk है, और अगर अभी वो जायंट बन चुका है तो उसके पास बहुत सारी पावर आ चुकी होंगी। अरे हाँ tony stark यार ये सभी बातें तो मैं जानता हूँ, लेकिन यार अभी मेरे पास हमारे सभी avengers के व्हीकल हो चुके हैं और यार उनकी पावर से शायद हम उसे रोक भी सकते हैं। फ्रैंकलिन ये तो तुमने काफी ज्यादा अच्छा किया, और गाइस अभी शायद हम उस जायंट red hulk को रोक सकते हैं, और अगर वो red hulk भी अच्छा बन चुका होगा तो हम उसे avengers की टीम में भी शामिल कर लेंगे। अरे tony stark यार वो सभी बातें तो ठीक हैं, लेकिन यार अभी तुमने यहाँ पर ये hulk buster का क्या हल कर रखा है यार? फ्रैंकलिन मैंने अभी hulk buster को काफी ज्यादा अपग्रेड कर दिया है, और अगर red hulk अभी यहाँ पर कुछ करने की ट्राई करेगा तो मैं अपने इस hulk buster से उस जायंट red hulk को रोक लूंगा। अरे ओसम tony stark यार, इसीलिए यार तुम हमारे avengers के हेड हो, लेकिन यार अगर तुम मुझे ये hulk buster दे देते हो तो यार मैं काफी ज्यादा पावरफुल हो जाऊंगा और शायद फिर मैं उस जायंट red hulk को रोक भी सकूं। ओके तो गाइज अभी मैं फ्रैंकलिन को अपना ये hulk buster देने जा रहा हूं, और अगर आप चाहते हो कि मैं फ्रैंकलिन को अपना hulk buster दे दूं तो जल्दी जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो। सो ऑसम गाइज यार अभी हमारे पास यहाँ पर हमारा hulk buster भी हो चुका है, जो कि हमारे tony stark ने काफी ज्यादा अपग्रेड कर लिया है। और यार जहां तक मुझे लगता है हमारा यार ये hulk buster ना हमारी इस venom को तबाह कर सकता है। और देखो यार हमारे hulk buster ने venom की भाई इतनी बड़ी कार को कैसे उठा लिया है, और यहाँ पर मैं इसे फेंके मारता हूँ, लेकिन यार हमारे venom की कार भी काफी ज्यादा पावरफुल है। और ये देखो यार हमारे hulk buster की स्पीड भाई अभी कुछ ज्यादा ही हो चुकी है। और गाइस यार अगर आप ध्यान दे रहे हो ना तो हमारे hulk buster में यार अभी काफी ज्यादा चेंजेस हो चुके हैं, जो कि यार अभी मैं आपको दिखाने वाला हूं। तो ये देखो मेरी लेजर एनर्जी अभी काफी ज्यादा हो चुकी है, और हमारे tony stark ने यार इसमें लेजर एनर्जी डाल के काफी खतरनाक ही काम किया है। और अभी देखो यार मैं यहाँ पर इस कार का क्या हाल करने वाला हूं, और यार ये कार मुझसे डर डर के भाग रही है। ये देखो मैंने अभी यहाँ पर क्या हाल कर दिया है, और यहाँ पर अभी सिर्फ तबाही तबाही है। तो चलो गाइज यार अभी हम अपने जायंट red hulk की लोकेशन पर आ चुके हैं, और यार मैंने अपने hulk buster को ट्रांसफॉर्म करके यार एक कार में कन्वर्ट कर लिया है, ताकि हमारे जायंट red hulk को कोई शक ना हो। और यार इसकी स्पीड भी काफी ज्यादा है, लेकिन अभी मुझे यहाँ पर अपना जायंट red hulk देखने को मिलने वाला है। अरे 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 गाइस देखो अभी हमारा जायंट red hulk हमारे सामने है। shinchan देख यार हमारा जायंट red hulk कितना ज्यादा बड़ा लग रहा है।
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया, और ये जायंट red hulk तो देखने में काफी ज्यादा खतरनाक भी लग रहा है।
अरे हाँ गाइस यार हमारे इस जायंट red hulk के भाई तीन तीन सिर हैं, और यार मैं आपको दिखाता हूँ कि ये भाई कितना ज्यादा जायंट हो चुका है। तो देखो गाइस मेरा साइज और इस जायंट red hulk का साइज, अरे।
यार मुझे लगता है कि मैंने इसके पैरों में भाई गुदगुदी कर दी थी, लेकिन यार ये red hulk के ये पंख कैसे आ चुके हैं?
अरे फ्रैंकलिन भैया मुझे ना ऐसा लगता है कि इसने ना खुद को कुछ ज्यादा ही ट्रांसफॉर्म कर लिया है, इसीलिए देखो ये कितने ज्यादा स्ट्रॉन्ग लग रहे हैं।
अरे हाँ shinchan यार, गाइस सच में यार जो हमारा जायंट red hulk है ये काफी ज्यादा बड़ा है। और यार मैं ना अभी एक काम करता हूँ, मैं अपने इस hulk buster की मदद से एक बार फ्लाई करने की ट्राई करता हूँ। तो यार फिर ना मैं आपको इस जायंट red hulk को आगे से दिखाऊंगा। तो ये देखो भाई लोग, ये कितना ज्यादा बड़ा है और यार इसके जो ये तीन तीन सिर है ना, ये सबसे ज्यादा मस्त लग रहे हैं और इसकी बॉडी भी अच्छी खासी है। सो ऑलराइट गाइस यार आपको हमारे जायंट red hulk कैसा लगा हमें जल्दी जल्दी comment में बताओ। और यार अगर आप चाहते हो कि मैं अपने इस जायंट red hulk की पावर को इस्तेमाल करूं तो यार आप जल्दी जल्दी से comment में पार्ट टू लिख दो। और यार अगर आप comment में पार्ट टू लिखोगे तो मैं अपने इस जायंट red hulk की पावर्स को आप सभी को दिखाने वाला हूं, जो कि हमारे लिए काफी ज्यादा मुश्किल होगा क्योंकि यार हमें इस जायंट red hulk को कंट्रोल भी करना होगा।